है इस्टोलाजि सिम्प्लीफाइड में आपका स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं आग्ण ज्योतीश्चला में आप बात करेंगे रहो गर pens के बारे में। रहोगर और का जो कार्य छेत्र है उसमें किस तरह से सपलता दे सकता है, इसकी संच्छित जानकारी देने का हम प्रयास कर रहे हैं, तो आम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो रावगर है, अगर आपके कुंडली में रावगर अच्छी स्थिती में है, दसवे भाव में हो, ग्यारे भाव में हो, बुद्ध की रासियों में हो, सुक्र की कारक है तो आनलाइन जो कारे चित्र आजकल बहुत चल रहा है उसमें जो ग्रह आपको साहता करेगा अच्छे सफलता देगा वो राहु ग्रही कर देगा तो राहु घर का संबंद अगर दस्वें भाव में और 11 भाव में हो और यहां पर अगर सनी राहु शुक्र बुद्ध कि यह अपने सवरासी उच्छ रासी ओंए दस्वें वाव में हो तो आपको और यह जो भी ग्रह और बल्वान हो तो आपको जरूर आन-लाइन जो पार चित्र आइसमें सफलता प्राप्त करेगा जो भी आप रोजगार कर रहे हैं तो आपका सफलता हंडेड पर संड इसमें शोर होती है क्योंकि राहु जो है आनलाइन जो कारेच छेतर है उसका बिजनेस का कारक बनता है और वो दस्वें ग्यारवाव से संब्ध बनाता है तो आपको यह देखना है कि बुद्ध ग्रव की अच्छी स्थति होना चाहिए वो भी केंट्रिकोंड में सवरासी मितरासी के होंगे तो आपको जो यापार है बिजनेस आनलाइन करेंगे उसमें अच्छी सपलता प्राप्त करेगा तो दस्वा भाव आपका कर्मचेतर है और ग्यारवा भाव आपका लाब का भाव है और राहु और जूसरे करह जो हमने बताए उनका संब्ध इन भावर से होता है तो यह जरूर आपको आनलाइन कारे चेतर में आपको बहुत ही सपलता प्राप्त करवाएगा तो जरूर आप अपनी कुंडली में है उसमें जरूर देखिए और भी आपको जो कारे चेतर के बारे में बिजनेस के बारे में आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आमारी जो चैन वीडियो अपलोड किये हुए हैं उपलब देख हैं उनको आप जरूर उनकी सहता से आप अपने कारेचित में उसको सफलता प्राप कर सकते हैं आप उसका ज्यान अरजित कर सकते हैं जो भी हमारे वीडियो है वह आपको जरूर सहक होंगे आपको लाप पहुचाएंगे तो ज सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ में वीडियो को भी लाइक कीजिए शेयर कीजिए आपने हमारी जैनल को सब्सक्राइब किया वीडियो को लाइक किया शेयर किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल